दोस्तों जैसा कि आपके सामने यहाँ कुछ एड्रेस दिए गए हैं, अगर मुझे इस एड्रेस में लाइन ब्रेक करनी है तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ डबल क्लिक करते हैं, बैक स्पेस से कॉमा को डिलीट करते हैं, then alt के साथ इंटर मारते हैं, राइट। इसी तरह करते हैं, यहाँ भी हम क्या करते हैं, बैक स्पेस से कॉमा को डिलीट करते हैं, then alt के साथ इंटर मारते हैं, राइट। ऐसा इसलिए हम लोग करते हैं ताकि एड्रेस हमारा देखने में अच्छा लगे, ठीक है, राइट। इसी तरह करते हैं। लेकिन हम आपको एक ऐसी ट्रिक्स बताने जा रहे हैं कि सिंगल क्लिक में सारे एड्रेस के आपका लाइन ब्रेक हो जाएगी। आपको सबसे पहले एड्रेस को पूरा सिलेक्ट करना है, then अपने कीबोर्ड से कंट्रोल H press करना है, ठीक है। अब यहाँ आपको रिप्लेस में कॉमा टाइप करना है जो कि मैंने कर रखा है। आपको यहाँ कंट्रोल के साथ J press करना है जो कि मैंने कर रखा है। अब आपको रिप्लेस ऑल करके ओके कर देना है। Then आपको अब पूरे डेटा को यहाँ सेलेक्ट करना है। अब यहाँ डबल क्लिक कर देना है। देखिए पूरी लाइन ब्रेक हो चुकी है सिंगल क्लिक में।
दोस्तों यहाँ मैं कुछ रो हाइड करता हूँ, जैसे मैंने श्याम, अंकुर, अंकिता, इनकी रो मैंने हाइड कर दी और अब मैं डेट के कॉलम को हाइड करता हूँ। तो इस तरह अगर आपके डेटा में मल्टीपल रो और कॉलम हाइड है और आप उसे क्विकली रिमूव करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, आइए सीखते हैं। सबसे पहले आपको फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ आपको इन्फो में जाना है, चेक फॉर इशू पे क्लिक करना है, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यस कर देना है। यस करेंगे तो एक विंडो ओपन होकर आ जाएगा, यहाँ आपको इंस्पेक्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जब आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको टोटल नंबर ऑफ कॉलम और रो हिडन दिख जाएगा। तो दोस्तों इसका एक माइनस पॉइंट क्या है कि ये पूरे वर्कबुक में हिडन रो और कॉलम को काउंट करके बताता है और रिमूव करता है, ठीक है। अगर आपको स्पेसिफिक कोई हिडन रो और कॉलम रिमूव करना है तो उसके लिए मैक्रो यूज करना पड़ेगा। तो अब मैं क्या करूंगा, इसको रिमूव ऑल कर दूंगा और क्लोज करूंगा। तो आप देखिए हमारा हिडन रो और कॉलम दोनों रिमूव हो चुके हैं। तो अगर आप excel यूज़ करते हैं तो कभी ना कभी इस प्रॉब्लम का सामना ज़रूर किया होगा। जैसे आपको सीरियल नंबर टाइप करना है तो आप क्या करते हैं, 1 लिखते हैं और फिर जब इसे आप ड्रैग करते हैं तो देखते हैं कि हमारे पास लगातार मल्टीपल 1 आ चुका है। तो आप क्या करते हैं, फिर से 1 लिखते हैं और 2 लिखते हैं, उसके बाद फिर से इस दोनों को सिलेक्ट करते हैं और ड्रैग करते हैं, तब आप देखते हैं कि हमारे पास प्रॉपर सीरियल नंबर आ चुका है। तो दोस्तों हम आपको एक प्रोफेशनल ट्रिक्स बताने जा रहे हैं। आपको करना क्या है, सिंपल यहाँ 1 टाइप करना है, फिर आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की को लगातार प्रेस किए रखना है, उसके बाद आपको बस ड्रैग कर देना है। देखिए बूम, सीरियल नंबर आ चुका है। दोस्तों
यहाँ पे कुछ वैल्यू दी गई है, अगर मुझे इस वैल्यू का 5% यहाँ पे निकालना है तो आप लोग यहाँ फॉर्मूला अप्लाई करते हैं और फिर इसको ड्रैग करते हैं पूरे सेल में फॉर्मूला अप्लाई करने के लिए, या तो कॉपी करके पेस्ट करते हैं। इसी तरह यहाँ कुछ कोड दिए गए हैं, अगर मुझे सिटी नेम लेके आना वीलुकअप फॉर्मूले का यूज करके तो आप लोग यहाँ फॉर्मूला अप्लाई करते हैं और फिर इसको फॉर्मूले को पकड़ के ड्रैग करते हैं पूरे सेल में फॉर्मूला अप्लाई करने के लिए, या कॉपी करके पेस्ट करते हैं। तो दोस्तों ये ट्रिक्स पुरानी हो चुकी है, हम आपके लिए कुछ ऐसे अमेजिंग सीक्रेट ट्रिक्स लेके आए हैं, तो आइए सीखते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, पूरे सेल को सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद आपको लिखना है इक्वल टू, इस पूरे वैल्यू को सिलेक्ट कर लेना है इनटू 5%। अब कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मारेंगे तो देखेंगे पूरे सेल में एक साथ फॉर्मूला अप्लाई हो चुका है। इसी तरह हम वीलुकअप फॉर्मूले में क्या करेंगे, इस पूरे सेल को सिलेक्ट कर लेंगे, लिखेंगे इक्वल टू वीलुकअप, ठीक है। इस पूरे लुकअप वैल्यू को सिलेक्ट करेंगे, कॉमा टेबल अरे हमारा मेन डेटा ये है तो ये हो जाएगा, कॉमा 2 कॉमा 0 एग्जैक्ट मैच के लिए कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर। तो पूरे में देखेंगे आप पूरे सेल में फॉर्मूला अप्लाई हो चुका।
तो अगर मुझे इस रो को सीरियल नंबर 9 के नीचे ऐड करना है तो आप लोग क्या करते हो, इसको कॉपी करते हो और सीरियल नंबर 9 के नीचे आके इंसर्ट कॉपी सेल करते हो, राइट। चलिए हम आपको एक ऐसा अमेजिंग ट्रिक्स बता दे रहे हैं कि आपका काम क्विकली हो जाने वाला है। आपको क्या करना है, इस रो को पूरा सेलेक्ट करना है, उसके बाद अपने कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट की को प्रेस करना है और जब एरो और प्लस का सिंबल बनने लगे तब इससे आपको होल्ड करना है माउस से अपने, और सीरियल नंबर 9 के नीचे जब डार्क लाइन बनने लगे तो आपको माउस को छोड़ना है, ना कि कंट्रोल शिफ्ट को। तो आप देखेंगे कि ऐड हो चुका है। चलिए दोस्तों अपने नेक्स्ट टिप्स की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों जैसा कि आप अपने कीबोर्ड से जब टैब प्रेस करते हैं तो आपका कर्सर राइट साइड मूव करता है। अगर आपको यही लेफ्ट साइड जाना है तो आपको शिफ्ट के साथ टैब प्रेस करना है, तो आप देखेंगे कि आपका कर्सर लेफ्ट साइड मूव करेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट टिप्स की ओर बढ़ते हैं। अगर दोस्तों हमको सिर्फ प्रोडक्ट नेम को सीरियल नंबर के बगल शिफ्ट करना है तो आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट करना है, उसके बाद शिफ्ट प्रेस करना है अपने कीबोर्ड से, और जब ऐसा सिंबल बनने लगे 4 टाइप एरो तो इसको माउस से होल्ड करना है, और जब आई का सिंबल बनने लगे सीरियल नंबर के बगल तो इसको छोड़ देना है। तो आप देखेंगे शिफ्ट हो चुका है। अगर आपके excel में मल्टीपल शीट में डेटा दिए गए हैं, जैसे आप देख रहे हैं मेरा शीट 1 में डेटा है, शीट 2 में डेटा है, शीट 3 में डेटा है, इस तरह आपका हो सकता है शीट 40 में डेटा हो, शीट 50 तक डेटा हो, और आपको क्विकली सारे डेटा का सम करना है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना कर्सर यहाँ पे रखना है, उसके बाद अपने कीबोर्ड से शिफ्ट की को लगातार प्रेस किए रखना है, उसके बाद जो आपकी सबसे लास्ट शीट है उस पर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे सारी शीट सिलेक्ट हो चुके हैं। अगर आपका सबसे लास्ट शीट शीट 40 है तो आप शीट 40 पे क्लिक करिए तो आप देखेंगे सारे शीट एक साथ सिलेक्ट हो गए हैं। अब आपको अपने कीबोर्ड से अल्ट के साथ इक्वल टू प्रेस करना है और इंटर मार देना है, तो आप देखेंगे सम हो चुका है, और इसको पकड़ के ड्रैग कर देना है तो आप देखेंगे कि आपका सारे जगह सम हो चुका है। देख रहे हैं ना आप। अगर आपको डिलीट करना है तो फिर आपको शिफ्ट की प्रेस करना है अपने कीबोर्ड से, सबसे लास्ट शीट सिलेक्ट करना है और अब आपको सारे को सिलेक्ट करके डिलीट कर देना है, तो आप देखेंगे सारे डिलीट हो चुके हैं।
अगर आप excel में किसी को लिटरली चेक करना चाहते हैं कि आखिर उसे excel में कितनी नॉलेज है, तो बस ये सिंपल सी सेटिंग करके आप उसे दे दीजिए। आइए जान लेते हैं वो सेटिंग क्या है। आपको फाइल मेन्यू पे क्लिक करना है, यहाँ मोर पे जाना है, फिर उस ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ एडवांस सेटिंग पे जाना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। स्क्रॉल करके जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ आपको ऑप्शन एक दिखेगा, display option for this worksheet, ठीक है। इसमें आपको ये सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको ओके कर देना है जस्ट। अब आप देखिए यहाँ मैं सम करूँगा तो रिजल्ट नहीं आ रहा दोस्तों, यानी कोई भी कैलकुलेशन नहीं आएगा, डायरेक्ट आपको फॉर्मूला शो करने लगेगा। तो आज इस वीडियो में मैं आपको VLOOKUP की ऐसी हिडन ट्रिक्स बताने जा रहा हूं जो आपको सीख के काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ मैंने VLOOKUP फॉर्मूले का यूज किया नेम को लाने के लिए। मेरा मेन डेटा जो है यहाँ है, ठीक है।
अभी मैं क्या करूंगा, जब मैं अपने मेन डेटा को डिलीट करूंगा यानी सोर्स डेटा को, तो क्या होगा, अभी आप देखिए एरर आ जा रहा है क्योंकि मैंने मेन डेटा ही डिलीट कर दिया। लेकिन अभी जो मैं ट्रिक्स अप्लाई करूंगा उसके बाद जो होगा आपको गजब होगा। आप देखिए क्या होने वाला है। मैं अपने ये अरे को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ F9 press कर दूंगा और इंटर मार दूंगा, ठीक है। अब मैं इसको ड्रैग करके नीचे तक फिल कर दूंगा, ठीक है। अब मैं अपने सोर्स डेटा को डिलीट करूंगा तो आप देखिए यहाँ कोई भी एरर नहीं आया। तो है ना दोस्तों अमेजिंग ट्रिक्स। तो दोस्तों इसको आप कॉपी करके पेस्ट स्पेशल वैल्यू भी कर सकते थे, लेकिन मुझे लगा ये हिडन ट्रिक्स है, आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए, इसलिए मैंने शेयर किया। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ एक डेटा दिया गया है, मैं क्या करूँगा, डेवलपर टैब पे क्लिक करूँगा। अगर आपके excel में डेवलपर टैब इनेबल नहीं है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। उसके बाद मैं प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करूँगा। मैं जो ये स्क्रॉल एरिया है, मैं यहाँ एक रेंज दूंगा F1 colon I10, ठीक है। F1 colon I10 मैंने रेंज दे दिया, मैं क्लोज कर दूंगा। और अब देखिए मैं यहाँ कुछ भी एडिट कर रहा हूँ, आप देख रहे हैं कहीं भी एडिट हो रहा है, ठीक है। यानी F1 से I10 तक मैं कुछ भी कर सकता हूँ, एवरीथिंग is possible, ठीक है। लेकिन उसके नीचे मैं क्लिक करूँगा तो क्लिक भी नहीं होगा, ना राइट साइड भी क्लिक होगा ना लेफ्ट साइड क्लिक होगा, यानी मैं किसी भी सेल में कुछ भी नहीं कर सकता एक्सेप्ट F1 to I10 के अलावा। इसका एक माइनस पॉइंट क्या है, अगर आप वर्कबुक को क्लोज करके फिर से ओपन करोगे तो फिर से सेटिंग करनी पड़ेगी, परमानेंट के लिए आपको BBA लिखना पड़ेगा कोड। तो अगर मुझे इन सारे वैल्यू का सम करना है तो सबसे पहले हम मुझे इन सारे वैल्यू में से डैश को हटाना होगा, जो आप देख रहे हैं बीच में डैश है, ठीक है। तो इसके लिए हम एक फार्मूला यूज करेंगे, इक्वल टू नंबर वैल्यू, ठीक है। टेक्स्ट हमारा हो जाएगा this, comma decimal separator हमारा हो जाएगा डबल इन्वर्टेड कामा में हम डेसिमल देंगे और डबल इन्वर्टेड कामा को क्लोज करेंगे, फिर कॉमा देंगे, ग्रुप सेपरेटर हमारा हो जाएगा क्या, क्योंकि डैश है आप देख रहे हैं, डैश को हटाना है तो हम डबल इन्वर्टेड कामा में डैश देंगे, डबल इन्वर्टेड कामा को क्लोज, ब्रैकेट बंद और इंटर। अब इसको जस्ट सिंपल ड्रैग कर देंगे तो हमारा हो गया। अब हम लास्ट में आएंगे, अल्ट के साथ इक्वल टू प्रेस करेंगे और हमारा सम हो जाएगा। इसको हम फ्लैश फिल के द्वारा भी कर सकते हैं। उसके लिए हम करेंगे क्या, यहाँ 2 2 3 4 5 लिखेंगे। अब इसको हमको सेलेक्ट करते हुए पूरा नीचे आएंगे जहाँ तक हमारा डेटा है और उसके बाद कंट्रोल ई प्रेस कर देंगे तो आराम से हमारा ये हो जाएगा। तो यहाँ सीरियल नंबर दिया गया है, एम्प्लॉय आईडी दी गई है, नेम दिया गया है और सिटी दी गई है, ठीक है। अब मुझे जानना है कि लखनऊ में कितने एम्प्लॉय हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, डेटा पे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हम इस फिल्टर को अप्लाई करते हैं और यहाँ से जाने के बाद हम लखनऊ सिटी को चूज करते हैं, राइट। तो हमें पता चलता है कि लखनऊ में इतने एम्प्लॉय हैं। अब मेरा इस फिल्टर का काम हो चुका, अब मुझे फिल्टर को हटाना है। तो आप लोग क्या करते हो, डायरेक्ट फिल्टर को ही हटा देते हो। मुझे फिल्टर को जस्ट क्लियर करना है, इस फिल्टर को हटाना नहीं है। आप लोग क्या करते हो, इस पर क्लिक करते हो और इस फिल्टर को ही हटा देते हो, राइट। इसी तरह करते हो ना आप लोग, आप लोगों में से बहुत से लोग ऐसे करते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, जस्ट एक सिंपल सा शॉर्टकट की प्रेस करना है। आपने जितने भी डेटा के ऊपर फिल्टर लगाया है, मल्टीपल फिल्टर लगाया है, वो क्विकली रिमूव हो जाएगा। यानी जस्ट आपका फिल्टर क्लियर होगा, ये फिल्टर हटेगा नहीं। आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड से Alt HSC press करना है। जस्ट आप देखेंगे फिल्टर क्लियर हो चुका है, लेकिन आपका फिल्टर नहीं हटा है।
दोस्तों जब हम excel पे काम करते हैं तो कभी कभी हमें ज़रूरत पड़ जाती है कुछ पिक्चर अटैच करने की excel में, या स्क्रीनशॉट, या कुछ डॉक्यूमेंट के कुछ स्पेसिफिक पार्ट को, ठीक है। तो आप लोग क्या करते हो, इसको पेंट में ले जाते हो, वहाँ इसको क्रॉप करते हो, फिर इसको इमेज में कन्वर्ट करते हो और फिर excel में अटैच करते हो। यहाँ इंसर्ट में जाने के बाद यहाँ से अटैच करते हो, तो काफ़ी प्रोसेस लेंथी हो जा रहा है। चलिए मैं आपको इसका एक परमानेंट सोल्यूशन प्रोवाइड कर देता हूँ। आपको करना क्या है, इंसर्ट में जाना है, इलस्ट्रेशन में जाने के बाद आपको यहाँ स्क्रीनशॉट पर क्लिक करना है। तो यहाँ जितनी भी विंडो आपके डेस्कटॉप पर ओपन होगी वो दिखने लगेगी। अभी मेरे डेस्कटॉप पे सिर्फ एक विंडो ओपन है, तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो मेरे पास पूरे विंडो का स्क्रीनशॉट आ चुका है। अब मैं इसको रिसाइज करके अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकता हूं, ठीक है। अगर आपको स्पेसिफिक पार्ट लेना है उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए आपको क्या करना है, जस्ट आपको फिर से इंसर्ट पे जाना है, इलस्ट्रेशन में जाना है, स्क्रीनशॉट पे क्लिक करना है, स्क्रीन क्लिपिंग करेंगे। अब आपका क्लिपिंग एक्टिवेट हो गया। अब आपको जस्ट सिलेक्ट करना है और जैसे आप सिलेक्ट करेंगे ऑटोमेटिक आपका excel में आ चुका है स्क्रीनशॉट। तो आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे फॉर्मूले के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपका काफ़ी टाइम सेव करने वाला है। तो आइए जानते हैं वो फॉर्मूला कौन सा है। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ 1100 मिनट्स दिए गए हैं। अब मुझे इसे आवर्स में कन्वर्ट करना है, तो इस फॉर्मूले के अंदर इतनी सारी यूनिट की कैटेगरी दी गई है कि आप कुछ भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं फॉर्मूला को कैसे अप्लाई करना है। यहाँ आपको लिखना है इक्वल टू कन्वर्ट, उसके बाद टैब प्रेस करेंगे, फॉर्मूला एक्टिव हो जाएगा। अब आपको नंबर अपना सेलेक्ट करना है यहाँ, तो मैंने सेलेक्ट कर लिया इसको, कॉमा फ्रॉम यूनिट। तो अभी आप देख रहे हैं कितनी सारी कैटेगरी यहाँ दी गई है। तो मेरा यूनिट क्या है, मिनट्स। तो मैं सबसे पहले मिनट्स को सिलेक्ट करूंगा क्योंकि मुझे मिनट्स को आवर्स में कन्वर्ट करना है। तो स्क्रॉल करके नीचे आऊंगा और आप देखिए यहाँ मिनट है, मैं टैब से मिनट को सिलेक्ट कर लूंगा, कॉमा टू यूनिट किस में कन्वर्ट करना है मुझे, आवर्स में, तो मैं आवर्स को टैब से सिलेक्ट करूंगा, ब्रैकेट बंद और इंटर। तो देखिए मेरा 1100 मिनट्स आवर्स में कन्वर्ट होकर आ चुका है। इसी तरह मैंने 5 मीटर को फुट में कन्वर्ट किया है और 14 डेज को आवर्स में कन्वर्ट किया है। तो दोस्तों मैक्सिमम excel यूजर इस प्रॉब्लम का सामना करते हैं, आइए जानते हैं। जैसे आप देख रहे हैं सीरियल नंबर है, नेम है, आईडी नंबर है, एड्रेस है, यानी इस टाइप से डेटा दिया गया है। हमें चाहिए डेटा इस टाइप से ताकि हम अपने अनुसार डेटा के ऊपर वर्क कर सकें। तो बहुत से लोग क्या करते हैं, इसको ट्रांसपोज करने लगते हैं, कॉपी करते हैं और राइट क्लिक करके ट्रांसपोज करने लगते हैं, जो कि गलत है। देखिए डेटा आपका उस टाइप से तो आया नहीं, तो आपको करना क्या है, जस्ट यहाँ से यहाँ तक को कॉपी करना है और इसको ट्रांसपोज कर देना है। उसके बाद आप क्या करेंगे, अब जो ट्रिक्स आपको यूज़ करना है, अपने दिमाग का इस्तेमाल करना है। यहाँ लिखना है XB1, ठीक है, उसके बाद यहाँ XB2 लिखना है, नीचे आप लिखेंगे XB5, उसके बाद XB6, ठीक है। इतना करने के बाद आप क्या करेंगे, इसको आप ड्रैग कर देंगे यहाँ तक, उसके बाद इसको नीचे तक ड्रैग कर देंगे, राइट। अब आपको क्या करना है, इसको पूरे को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल F करना है, फाइंड एंड रिप्लेस का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, इसमें आपको रिप्लेस पे जाना है, यहाँ आप फाइंड में लिखना है x, replace में लिखना है इक्वल टू और रिप्लेस ऑल कर देना है और ओके करना है। तो आप देखेंगे रिजल्ट आ चुका है।
तो excel में सर्च का रियल पावर क्या होता है आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ कुछ वैल्यू दी गई है, ठीक है। अभी मैं क्या करूंगा, कंट्रोल F करूंगा, ठीक है। कंट्रोल F करने के बाद यहाँ मैंने टाइप किया है 45। अब मैं इसको फाइंड नेक्स्ट करूंगा तो ये क्या कर रहा है, आप देख रहे हैं जहाँ जहाँ 45 है वहाँ वहाँ मुझे नेविगेट करता जा रहा है। लेकिन मुझे क्या चाहिए, जहाँ सिर्फ 45 लिखा हो वहाँ मुझे नेविगेट करे। तो इसके लिए एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ आपको टिक करना है मैच इंटायर सेल कंटेंट्स पे। और उसके बाद आप जब फाइंड करेंगे तो आपको सिर्फ एक ही जगह नेविगेट करेगा जहां 45 लिखा होगा, ठीक है। सेम टेक्निक्स आप टेक्स्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों हम इस मैच केस के बारे में बात करेंगे। अभी जैसे मैंने टाइप किया राहुल, स्मॉल में लिखा और मैंने फाइंड ऑल कर दिया, तो इसने मुझे दो जगह नेविगेट किया। आप देख रहे हैं एक राहुल अपर केस में लिखा है, एक राहुल लोअर केस में लिखा है। अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ आपको लोअर केस वाला राहुल चाहिए तो आप इसे मैच केस को टिक करेंगे और फाइंड ऑल करेंगे तो आप देखेंगे आपको सिर्फ राहुल लोअर केस वाले पे ही नेविगेट करेगा।